अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं Waseem Sajid YouTube channel farm hub पर एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। आज आपको पांच कल्याण घोड़ी का शौक़ करवाते हैं। ये फॉर सेल है। जो दोस्त इंटरेस्टेड हैं वो कमेंट सेक्शन में लाजमी बताएं या डिस्क्रिप्शन के अंदर नंबर दिया हुआ है, आप उधर से नंबर लेकर कांटेक्ट भी कर सकते हैं। तो जो मुकम्मल तफसील है इस घोड़ी के हवाले से वो आपके साथ शेयर करते हैं। जी रियाज़ भाई बताइएगा।
ये जनाब कुल्ले रंग की घोड़ी है, पांच कल्याण, बड़ी खूबसूरत यंग घोड़ी है, देसी प्योर देसी है। और ये कोई भी दोस्त फॉर सेल है लेना चाहे तो आप नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। यंग घोड़ी है साढ़े तीन साल की और बड़ी खूबसूरत है और सवारी के लिए भी रेडी है। कोई भी दोस्त <clears throat> ये परचेज़ करना चाहता है तो नंबर पर राब्ता करके इसकी मालूमात ले सकता है।
सर इस घोड़ी को ट्रेन करने के लिए कितना अरसा दरकार होगा, यानी कितने अरसे के अंदर ये ट्रेन हो जाएगी?
ये ट्रेन है जनाब, ये ट्रेन शुदा है। आपको वीडियो दे देते हैं ट्रेनिंग की भी इसकी। ये मुकम्मल बच्चे बैठे हैं, बड़े बैठे हैं, छोटे बैठे हैं, ट्रेन है, बड़ी नफीस घोड़ी जी, नफीस घोड़ी है।
मुकम्मल ट्रेन घोड़ी है। और इसकी हाइट कितनी होगी सर इस वक्त?
इसकी हाइट है साठ इकसठ हाइट है।
और रेस के लिए बेहतरीन घोड़ी है।
नहीं, रेस के लिए नहीं, राइडिंग के लिए, शौक़ के लिए, बच्चों के लिए बहुत अच्छी है, रेस के लिए नहीं ये।
हम्म। अच्छा, इसको देसी घोड़े से क्रॉस करवाना चाहिए या
वो आपका अपना शौक़ है, जो दोस्त लेना चाहे उसका अपना शौक़ है, वो किस घोड़े से कराना चाहता है।
अब नहीं, अगर कोई दोस्त से इसे परचेज़ करता है तो आप क्या मशवरा देंगे उसको कि यानी कि उसने नफ़ा कमाना है, प्रॉफिट लेना है
मेरे ख्याल में देसी घोड़े से क्रॉस कराना चाहिए, अच्छे देसी घोड़े से क्रॉस करानी चाहिए। अब हमारे पास तो पाकिस्तान का चैम्पियन है, जुल्ले सियाल है, पर उसकी मर्ज़ी है जिससे मर्ज़ी वो कराए।
तो वो उसके लिए फ़ायदा मंद रहेगा।
जी जी जी।
तो सर अगर वो इसको क्रॉस करवा लेता है, इससे बच्चा भी ले लेता है, तो एक साल बाद उसे कितना नफ़ा हासिल हो सकता है एक घोड़ी से?
हाँ, वो तो जी अच्छी क्वालिटी का बच्चा हो तो माशाल्लाह बच्चे तो पैदा होते ही ये डबल कीमत की घोड़ी हो जाती है। जितने की मिसाल के तौर पे आज वो लेते हैं, इससे डबल कीमत की जब बच्चा देगी तो डबल कीमत की घोड़ी है।
यानी कि घोड़ी अपनी कीमत भी निकाल लेती है और बच्चे से भी प्रॉफिट हासिल हो जाता है।
जी।
ये डिपेंड करता है जिस घोड़े से उन्होंने क्रॉस करवाई है उसकी क्वालिटी पे।
जी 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 बिल्कुल।
ऐसे ही है ना? जी दोस्तों, इसका कलर बता दें कौन सा है।
कुल्ला कलर है, पांच कल्याण है, खूबसूरत खूबसूरत। ये देखें इसके कान है, खूबसूरत पूरी घोड़ी है खूबसूरत। और ये देखें बच्चा अभी उसको पिछाड़ी लगा रहा है, नफीस घोड़ी है, कोई मसला ही नहीं है। ऐसे भी जैसे भैंसों के नीचे बैठते दूध चोते हैं, ऐसे वो बैठा है।
जी तो दोस्तों माशाल्लाह खूबसूरत घोड़ी है। अगर कोई दोस्त से परचेज़ करना चाहता है तो वो हमारे साथ लाजमी राब्ता करे।
और बेहतरीन घोड़ी है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जी तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।